ऐसे कई मातापिता हैं जिन्होंने सही समय पर पैसों की बचत और निवेश को महत्वर नहीं दिया। और भविशे के लिए तयारी हो तो वे अपना जीवन सम्रद्ध तरीके से जी सकते हैं। निवेश के लिए 18 साल की उम्र बहुत सही है। यहां से mutual fund, share, PPF account में निवेश करना शुरू कर देना चाहिए। निवेश करने के पूर्व उन्चे संबंदित, नियम वर शर्तों को समझ लेना शरूरी है। अपना pan card बनवाना, आधार card अपडेट करना, driving license बनवाना शरूरी है और एक bank खाता भी होना चाहिए। यदि पूर्व में bank खाता है, तो उस खाते को अपडेट कराकर उसे नाबालिक से बालिक में परिवर्दित कराए। निश्चत रूप से इस उम्र में बच्चों के पास अधिक आयर नहीं होती है। अपनी pocket money में से खर्चों का प्रबंधन करके ठोटी से छोटी बच्चत की शुरुवात की जा सकती है। जो भविश में काफी साखरक होगी। यहां बच्चत करने का मुख्य उद्देश्य खर्चों का प्रबंधन सीखना होता है। जिससे भविश में काफी लाब मिनते हैं। प्रबंधन का प्रबंधन एक साथ नहीं कर पाते हैं। यदि हम अपने जीवन के प्रारम्री चरण से ही बच्चत करने की शुरुवात करते हैं। तो इसके रिटर्न के परिणाम बहुत ही शानदार होंगे। चोटे उम्र में बच्चत करने पर किस प्रकार से रिटर्न प्राप्त होगा उसे हम एक उधारन से समझ सकते हैं। जिनकी उम्रे 46 वर्ष है और वो अपने रिटार्मेंट के लिए 30,000 रुपे प्रती माह अगले 14 वर्ष के लिए बच्चत करते हैं। और उस बच्चत पर 10 पीसदी का अनुमानित रिटर्न प्राप्त करते हैं। 60 वर्ष की उम्र में उनकी कुल जमा राशी 50,40,000 रुपे होगी। वहीं उस राशी पर मिले रिटर्न के साथ उनकी कुल राशी 1.6,16,502 रुपे होगी। 36 वर्ष की उम्र में 17,500 रुपे प्रती माह की राशी अगले 24 वर्ष के लिए निवेश करते हैं। तो 60 वर्ष की उम्र में उनके द्वारा जमा राशी भी 50,40,000 होगी। उन्हें कुल 1,95,91,084 की राशी क्राप्त होगी। 18 वर्ष की आयू में 10,000 रुपे प्रती माहा आने वाले 42 कुश वर्षों के लिए। आप सदी की दर से निवेश करते हैं तो उनके द्वारा जमा 10 पीसदी की गई राशी भी 50,40,000 होती है। लेकिन इस पर जो ब्याज आता है उसकी कुल राशी 6,80,09,99 रुपे होती है। तीनों लोगों के द्वारा जमा की गई राशी समान थी लेकिन अंतर था सिर्फ समय का जिसके कारण वापस मिनने वाली राशी में काफी ज़्यादा अंतर था। अजय कुल राशी जड़ा जसके का जिसके का जिसके काफी होती है।